नमस्कार, मैं हूं सुनील यादव और आपका स्वागत है गुरुग्राम के अपने पहले web news channel में, जहां दिखाई जाती हैं खबरें आपके शहर की। रविवार को भी गुरुग्राम में कोरोना अपनी पूरी तेज रफ्तार में दौड़ रहा है। आपको डिटेल्स बताएं, सुबह का बुलेटिन आज आ चुका है। उससे पहले मैं एक जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा कि हम लोग यानी कि गुरुग्राम news अब टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है और इस खबर के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना टेलीग्राम जो ग्रुप है हमारा, उसका लिंक आप लोगों के लिए डाल दिया है। हम आपसे अपील करते हैं कि जो भी लोग टेलीग्राम इस्तेमाल करते हैं, आप उस लिंक पर जाकर हमारे उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। उसका एक फायदा यह है कि उसमें जो भी हम पोस्ट करते हैं, अगर मान लीजिए आज आप आज ही उसमें ऐड हुए हैं तो आप उसमें पुरानी पोस्ट भी देख पाएंगे सारी। और दूसरा ये कि आप अपने मोबाइल में ही, जैसे व्हाट्सएप में हम कोई पोस्टर अगर पोस्ट करते हैं तो उसकी क्वालिटी डल हो जाती है, जिसको पढ़ने में हो सकता है आपको समस्या हो, लेकिन टेलीग्राम पर ऐसी कोई समस्या नहीं होगी, उसमें हाई क्वालिटी में ही पोस्टर अपलोड होते हैं। इसीलिए आप लोगों से अपील है कि आप लोग हमारे उस ग्रुप से जुड़ सकते हैं। और दूसरी चीज ये कि उसमें हजारों लोग एक साथ एक ही ग्रुप में जुड़ सकते हैं। अब बात करते हैं कोरोना की। कोरोना तेज रफ्तार से दौड़ रहा है। गुरुग्राम में पिछले 4 दिनों में 400 से ज्यादा नए पॉजिटिव मामले पाए गए हैं गुरुग्राम में। ऐसे में वक्त आ गया है कि हम लोगों को, आप लोगों को बहुत ही एहतियात बरतनी पड़ेगी जब हम अपने घरों से बाहर निकलते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखना पड़ेगा और जो मूल मंत्र है वो है मास्क आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। मास्क भी आपको, अगर आप एक दिन इस्तेमाल जो घर का मास्क बनाया हुआ वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको आप रोजाना वॉश करें। घर जा रहे हैं तो सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, हैंड वॉश का इस्तेमाल करें। इस तरह की एहतियात हमें बरतनी होगी, तभी आप और हम इस कोरोना महामारी से बच पाएंगे, इससे लड़ पाएंगे। अब बात कर लेते हैं रविवार के दिन भी गुरुग्राम में जो मॉर्निंग बुलेटिन आया है जो स्टेट का, उसके मुताबिक गुरुग्राम में 82 नए मामले पॉजिटिव पाए गए हैं और अब ये आंकड़ा जो है वो 750 से पार चला गया है। जी हाँ, 759 टोटल केसेस हो गए हैं अब गुरुग्राम में कोरोना के। और इसके अलावा एक साथ साथ इसके अलावा अच्छी खबर यह है कि 60 लोग आज 60 लोग डिस्चार्ज भी किए गए हैं अस्पताल से, जो कि ठीक हो गए हैं। अब मैं आंकड़ा आप लोगों को बता देता हूं कि कुल आंकड़ा क्या बनता है गुरुग्राम में, एक्टिव केसेस कितने हैं और डिस्चार्ज होने वाले केसेस कितने हैं, उन आंकड़ों की बात कर लेते हैं। 82 केसेस सुबह बढ़ने के बाद अब गुरुग्राम में कुल टोटल आंकड़ा 759 हो गया है, 759 टोटल आंकड़ा हो गया है। इसके अलावा जो डिस्चार्ज होने वालों की संख्या है वो भी 60 आज प्लस हो गई है उसमें, और वो बढ़कर अब टोटल हो गई है 281, यानी कि 281 टोटल डिस्चार्ज होने वालों की संख्या हो गई है और 3 लोगों की मौत अब तक कोरोना से गुरुग्राम में हो चुकी है। अब एक्टिव केसेस की बात करें तो एक्टिव केस अब गुरुग्राम में 475 हो गए हैं, यानी कि 500 का आंकड़ा एक्टिव केसेस भी छूने वाले हैं। जिस हिसाब से कोरोना लगातार बढ़ रहा है पिछले कुछ दिनों से, उससे तो ऐसा ही लग रहा है। 475 केस अब एक्टिव हैं गुरुग्राम में।
शाम का बुलेटिन आना बाकी है, उसमें देखना होगा कि कितने केसेस बढ़ते हैं या कम होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो जिला प्रशासन है उनकी रणनीति कहीं ना कहीं अब फेल होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि जो रफ्तार एकदम कोरोना ने पकड़ी है, कहीं लॉकडाउन 4 में जो छूट दी गई है ये उसी का खामियाजा तो नहीं है कि लगातार गुरुग्राम में कोरोना के मामले जो है वो लगातार बढ़ रहे हैं। आपने देखा होगा कि हमने जो 30 मई का जो कोरोना अपडेट था उसकी जो डिटेल्स थी, किन किन लोकेशन से ये सारे केसेस आए थे, वो हम अपने फेसबुक पेज पर अपलोड कर चुके हैं। लेकिन जो कल शाम को भी हमने आप लोगों के सामने बुलेटिन में बात कही थी कि जिला प्रशासन क्यों ढिलाई बरत रहा है, जो लोकेशंस हैं उनको देर रात क्यों जारी कर रहा है। कल भी रात 12:30 बजे हमारे पास वो लोकेशंस आई, हमने वो पोस्टर अपने फेसबुक पेज पे अपलोड किए हैं, हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उस पर भी हम लोगों ने वो शेयर किया है। आज शाम का जब बुलेटिन आएगा तो वो भी हम आप लोगों के सामने शेयर करेंगे कि क्या क्या लोकेशन उसमें सामने आती है। एक बार फिर अपील करूंगा कि आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। साथ ही आपसे ये अपील करूंगा कि आप लोग इस खबर को भी शेयर कर दें और अपने आप को सेफ रखें, सुरक्षित रहें। घर से बाहर निकल रहे हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखें। यही एक मूल मंत्र है इस कोरोना महामारी से बचने के लिए। नमस्कार।